Hello students, good morning. आप सभी कैसे हैं? CLC के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं Rishiraj Yadav, senior zoology faculty at CLC Sikar, आप सभी का मेरे इस क्लास में स्वागत करता हूं। हर किसी बच्चे का सपना होता है डॉक्टर या इंजीनियर बनना। आप सभी ने भी अपने सपने सजो रखे होंगे कि मेरी ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक आनी चाहिए, टॉप 10 में रैंक आनी चाहिए, टॉप 20 में रैंक आनी चाहिए, टॉप 50 में रैंक आनी चाहिए, टॉप 100 में रैंक आनी चाहिए। और इन सभी सपनों को साकार करने के लिए मैं और आप सभी मिलकर एक कड़ी मेहनत करेंगे और अपने सभी सपनों को साकार करते हुए आगे बढ़ेंगे। इस फर्स्ट लेक्चर का इंट्रोडक्शन देने से पहले मैं कुछ बातें करना चाहूँगा आपसे। जैसे कि कोई भी काम आप करते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, टेबल टेनिस खेलते हैं, कोई भी एक्टिविटी करते हैं, सबसे पहला काम करने से पहले उस काम को 100% देने की कोशिश करें। 100% देने का मतलब क्रिकेट खेला तो 100% क्रिकेट में दिमाग होना चाहिए, टेबल टेनिस खेला तो 100% टेबल टेनिस में काम करें, कहीं पिकनिक पे घूमने गए तो 100% एंजॉय करो। और इस टाइम पर आप क्या कर रहे हैं, CLC आपके सपने को साकार करने के लिए कटिबद्ध है और CLC की ऑनलाइन क्लासेज को देख रहे हैं। और CLC की ऑनलाइन क्लासेज को देखना है तो 100% आपको 100% देना है उसमें भी। शायद आप मेरी बात समझ पा रहे होंगे। भगवान के बाद दूसरा नंबर डॉक्टर का आता है, तो वो भगवान जैसा नाम प्राप्त करने के लिए आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। और आप सभी को पता है इस कोविड-19 के दौर में तो डॉक्टर कितना सर्वोपरि माना गया है।
तो आपको सभी को एक मेहनत और एक लगन के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। जैसा कि मैं आपको बता दूं, नीट यूजी का syllabus vast and slightly difficult है। हम ये नहीं कह सकते बहुत डिफिकल्ट है, स्लाइटली डिफिकल्ट है। और उस डिफिकल्टी को आसान बनाने के लिए मैं आपकी मदद करूंगा। और इसी में सबसे पहले मैं लेक्चर फर्स्ट की जो शुरुआत करूं उसमें हम एनिमल physiology की बात करेंगे। तो let's start lecture first, chapter name breathing and exchange of gases, means संवातन, जिसको एनसीईआरटी ने श्वसन भी लिखा है, जबकि श्वसन रेस्पिरेशन को कहा जाता है, एवं गैसों का विनिमय। विनिमय मीन्स आदान प्रदान। इसके अंदर डिफरेंट कंटेंट्स है, उनके बारे में मैं बात करता हूं। कंटेंट्स, फर्स्ट इंट्रोडक्शन, मीन्स इस चैप्टर में क्या क्या इसकी प्रस्तावना है। सेकंड, रेस्पिरेटरी ऑर्गन, श्वसन अंग। थर्ड, मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग, संवातन की प्रक्रिया।
Fourth, exchange of gases, गैसों का आदान प्रदान। ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेज, गैसों का परिवहन। रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन, श्वसन का नियमन। डिसऑर्डर्स, विकार श्वसन से संबंधित। And 8, quick recap and other. देखो बच्चों, मैं आप सभी के अच्छे फ्यूचर की कामना करता हूं और इसमें मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आप कॉलेज में जाएंगे तो वहां पर आपको कोई हिंदी पढ़ाने नहीं आएगा, इसीलिए मैंने एक साइड में हिंदी तो लिखी है लेकिन उससे पहले इंग्लिश टर्मिनोलॉजी लिखी है, उसको आप 100% याद रखें। थोड़े दिन आपको डिफिकल्ट लगेगा लेकिन उसके बाद में सब चीज़ें नॉर्मल लगेंगी। इन सभी अलग अलग कंटेंट्स में आप सभी ने इंट्रोडक्शन देखा, respiratory organ, mechanism of breathing, exchange of gases, transport of gases, regulation of respiration, disorders and इन सभी में हमें कुछ ना कुछ स्टडी करना है, इंट्रोडक्शन में कुछ स्टडी करना है, ऐसे ऐसे सभी कंटेंट्स के अंदर कुछ स्टडी करना है। तो फर्स्ट कंटेंट है इंट्रोडक्शन, इसकी बात करते हैं। इस चैप्टर में हम इंट्रोडक्टरी क्लास में जो मैं बात करूंगा वो मैं आपको बता दूं कि कोई भी हमारी बॉडी की एक्टिविटीज हैं, उन एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए हमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। और हमें एनर्जी कहां से मिलेगी? न्यूट्रिएंट मॉलिक्यूल से मिलेगी, जो भी पोषक अणु है उनसे मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, लैक्टोज है, सुक्रोज है, ये न्यूट्रिएंट मॉलिक्यूल है, इन सभी से मिलेगी। और हमें सभी एक्टिविटी परफॉर्म करने के लिए जो एनर्जी मिलेगी वो एटीपी की फॉर्म में मिलेगी। तो हमें एटीपी की फॉर्म में एनर्जी कहां से मिले? उसके लिए इनडायरेक्टली हमारी बॉडी की सेल को अपने फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए इनडायरेक्टली ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है। और इनडायरेक्टली ऑक्सीजन को लेकर कैटाबॉलिक रिएक्शंस को परफॉर्म करके वो एटीपी की फॉर्म में एनर्जी प्रोड्यूस करती है। कैसे, वो देखिए। For example C6H12O6, this is nutrient molecule, पोषक अणु, ग्लूकोज, और इसको ब्रेक डाउन करने के लिए हमें इनडायरेक्टली ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट, ऑक्सीजन भी मिल गए। और ये कौन सी रिएक्शन? कैटाबॉलिक रिएक्शन, अपचयी अभिक्रिया करेगा। और इसके रिजल्टेंट में carbon dioxide plus H2O plus energy मिलेगी एटीपी की फॉर्म।
तो न्यूट्रिएंट मॉलिक्यूल का इनडायरेक्टली ऑक्सीजन कंज्यूम करके उसको ब्रेक डाउन करना और रिजल्टेंट में सेल के द्वारा CO2 और H2O produce करके ATP produce करवाना। जो CO2 cell के पास प्रोड्यूस होगी, this is toxic और हार्मफुल, ये हमारे लिए विषैली है। तो इसे क्या करना पड़ेगा? एलिमिनेट फ्रॉम बॉडी, हमें बॉडी से इसे बाहर निकालना पड़ेगा। तो किसी भी ऑर्गेनिक सब्सटेंस का ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ब्रेकडाउन करके एनर्जी प्रोड्यूस करना, ये कंप्लीट प्रोसेस जो है, इस कंप्लीट प्रोसेस को बोलते हैं रेस्पिरेशन। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है तो एरोबिक, ऑक्सीजन की एब्सेंस में होगा तो एनारोबिक, जिसे हम बोलते हैं वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन। वायु श्वसन में यह एनर्जी ज्यादा प्रोड्यूस होगी, अवायवीय श्वसन में ये फूड इनकम्प्लीटली ऑक्सीडाइज होगा तो यहाँ पर कम एनर्जी मिलेगी। अब इस कंप्लीट जो ये प्रोसेस यहां से लेकर यहां तक कंप्लीट प्रोसेस जो चल रही है, इस प्रोसेस में सबसे फर्स्ट स्टेप जो रिक्वायर्ड है वो है एटमॉस्फेरिक एयर को अंदर लेना और एल्वियोलाई के अंदर CO2 की लेवल जितना ज्यादा बढ़ेगा उसे बाहर निकालना। ये फर्स्ट स्टेप रिक्वायर्ड है। It means breathe in और ब्रीथ आउट, सांस का लेना और छोड़ना, ये एक सिंगल ब्रीथिंग प्रोसेस है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि ब्रीथिंग और श्वसन, श्वसन एक बिग प्रोसेस है और उसका फर्स्ट स्टेप है जिसे हम बोल रहे हैं ब्रीथिंग या एल्वियोलर वेंटिलेशन। तो इंट्रोडक्शन में आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से ये हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल है, तो इसे बॉडी से बाहर निकालना है और एटमॉस्फेरिक एयर को अंदर, इसको ब्रेक डाउन करने के लिए अंदर लेना। Clear? Is it clear all of you? सभी को क्लियर है भैया? ठीक है, आगे चलते हैं। इंट्रोडक्शन के बाद नेक्स्ट पॉइंट लिखा था हमने, रेस्पिरेटरी ऑर्गन श्वसन अंग, organ which meant for respiration, ऐसे अंग जो श्वसन में सहायता करते हैं श्वसनांग कहलाते हैं। और श्वसनांग जो हैं वो विभिन्न प्रकार के एनिमल में विभिन्न प्रकार के होते हैं। ये अलग अलग एनिमल में क्राइटेरिया जो है ये डिफरेंट फैक्टर्स और विभिन्न कारकों के ऊपर निर्भर करता है। जो है अलग अलग एनिमल हैबिटेट, it means आवास, जिसे हम बोल रहे हैं living place, and second one is level of organisation, संगठन का स्तर। इस संगठन के स्तर और आवास के आधार पर अलग अलग एनिमल में अलग अलग प्रकार के श्वसनांग पाए जाते हैं। दो नए वर्ड आए हैं, हैबिटेट और level of organisation. Animal diversity में इसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं हैबिटेट क्या है। लिविंग प्लेस, किसी एनिमल के लिए लिविंग प्लेस क्या हो सकता है? लिविंग प्लेस वाटर हो सकता है, लिविंग प्लेस लैंड हो सकता है, living place water and land both दोनों हो सकते हैं। किसी एनिमल के लिए प्लांट ब्रांचेज लिविंग प्लेस हो सकता है, किसी के अंदर एयर लिविंग प्लेस हो सकता है, किसी के अंदर अदर एनिमल्स। मीन्स ये लिविंग प्लेस और निके जो है किसी भी एनिमल के अंदर, अगर वाटर है तो हम उसे बोलेंगे एक्वेटिक या जलीय प्राणी। ये दो प्रकार के हो सकते हैं, एक फ्रेश वाटर अलवणीय और एक मैराइन वाटर जो लैंड पर सर्वाइव करेगा टेरेस्ट्रियल, जिसे बोलते हैं थलीय प्राणी। जो दोनों पर सर्वाइव करता है उसे हम बोलते हैं एम्फीबियन या उभयचर प्राणी। प्लांट की ब्रांचेज पर सर्वाइव करता है उसे बोलते हैं आर्बोरियल। एयर में सर्वाइव करता है उसे बोलते हैं एरियल या वायवीय। अदर एनिमल पर सर्वाइव करेगा उसे बोलते हैं पैरासाइट या परजीवी। तो अलग अलग एनिमल का लिविंग प्लेस अलग अलग है, वाटर भी है, लैंड भी है, वाटर और लैंड दोनों भी है, प्लांट ब्रांचेज भी है। इस बेसिस पर डिफरेंट एनिमल के अंदर डिफरेंट श्वसनांग पाए जाते हैं, अलग अलग एनिमल में अलग अलग श्वसनांग पाए जाते हैं। सेकंड क्राइटेरिया था लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या संगठन का स्तर। इसकी बात क्यों कर रहे हैं, एनिमल डाइवर्सिटी में इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे कि संगठन के स्तर के आधार पर एनिमल को अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर रखा है। फॉर एग्जाम्पल सेलुलर लेवल, कोशिकीय स्तर। फॉर एग्जाम्पल टिश्यू लेवल, ऊतकीय स्तर। फॉर एग्जाम्पल ऑर्गन लेवल, अंग स्तर। For example organ system level, जिसे बोलते हैं अंग तंत्र। मीन्स संगठन के स्तर पर अलग अलग प्रकार का संगठन हो सकता है। सेलुलर, क्या पता कोई एनिमल केवल ही सेल का ही बना हुआ है, टिश्यू बना ही नहीं है उसमें, और हम रेस्पिरेटरी ऑर्गन की बात कर रहे हैं। तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन की बात, ऑर्गन बना ही नहीं फिर भी बात कर रहे हैं, इसका मतलब ब्रीदिंग मैकेनिज्म में और रेस्पिरेशन में जिन एनिमल के अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है वो भी पार्टिसिपेट तो करेगा, इसलिए हम बात कर रहे हैं। तो cellular level, tissue level, organ and organ system. यदि एनिमल डाइवर्सिटी के बेसिस पर देखा जाए तो ये सेलुलर लेवल कहां देखने को मिलेगा?
Porifera phylum. Tissue level कहां देखने को मिलेगा? सिलेंट्रेट या इसी को बोलते हैं निडेरिया और टीनोफोरा में। ऑर्गन कहां देखने को मिलेगा? प्लेटी हेलमिन्थीज। और ऑर्गन सिस्टम कहां मिलेगा? एस्के हेलमिन्थीज, जिसे नीमेटोडा भी कहा जाता है, एस्के हेलमिन्थीज से लेकर कोर्डेटा तक। तो संगठन के स्तर पर एनिमल अलग अलग, पोरीफेरा में सेलुलर लेवल है तो यहां पर रेस्पिरेटरी ऑर्गन डेवलप ही नहीं हुआ है। निडेरिया और टीनोफोरा में टिश्यू लेवल है, यहां पर भी ऑर्गन डेवलप नहीं हुआ है। प्लेटीहेलमिन्थीज, यहां पर ऑर्गन डेवलप हुआ है लेकिन ऑर्गन सिस्टम नहीं बना है। हम बात कर रहे हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम की। इसका मतलब पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, हेलमिन्थीज, ये प्लेटी हेलमिन्थीज, ये सब जो हैं ये भी ब्रीदिंग मैकेनिज्म में और रेस्पिरेशन में भाग तो लेंगे, लेकिन यहां पर मुख्य तौर पर श्वसनांग का विकास नहीं हुआ। तो अलग अलग हम लोअर इनवर्टिब्रेट से हायर वर्टिब्रेट में यदि कंपेयर करें तो कौन कौन से एनिमल में कौन कौन से श्वसनांग पाए जाते हैं उसका हम टेबुलर फॉर्म में स्टडी करेंगे। वो देखते हैं अलग अलग एनिमल में कौन कौन से।
लोअर इनवर्टिब्रेट जो निम्न अकशेरुकी हैं उनको उच्च कशेरुकी की तरफ जाएं तो किस तरीके से कौन कौन सी ट्रांजिशन फेज आएंगी और कैसे कैसे अलग अलग एनिमल में अलग अलग प्रकार के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स देखने को मिलेंगे। First Porifera, Coelenterata and Ctenophora, Platyhelminthes. ये जो लोअर इनवर्टिब्रेट्स हैं इन सभी के अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम डेवलप नहीं हो पाता है, तो सिंपल डिफ्यूजन से, सिंपल डिफ्यूजन साधारण विसरण की प्रक्रिया से, मींस हाई कंसंट्रेशन से लो, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ गैसेस का आदान प्रदान होगा और गैसेस का आदान प्रदान जनरल बॉडी सरफेस और cellular surface, general body surface और सेलुलर सरफेस के द्वारा होगा। जनरल बॉडी सरफेस और सेलुलर सरफेस के द्वारा गैसों का आदान प्रदान क्यों हो रहा है? क्योंकि जो एनवायरनमेंट में, सराउंडिंग में जो गैसेस अवेलेबल हैं उन गैसेस का direct contact general body surface और सेलुलर सरफेस से है। क्लियर सभी को? आगे चलो।
एनेलिडा के अंदर देखते हैं अर्थवॉर्म, जिसे सिंपल भाषा में केचुआ बोलते हैं, साइंटिफिक नेम इसका फेरेटीमा पोस्थुमा है। इसके अंदर मॉइस्ट क्यूटिकल जो है, बॉडी सरफेस जो मॉइस्ट क्यूटिकल, आर्द्र क्यूटिकल जो है वो गैसियस एक्सचेंज में पार्टिसिपेट करेगी। इसी का मेंबर है लीच, जिसे जोंक बोलते हैं, हिरुडिनेरिया साइंटिफिक नेम है इसका। इसके अंदर पैरापोडिया प्रेजेंट है और यद्यपि पैरापोडिया एक लोकोमोटरी ऑर्गन है, बट श्वसनांग में भी सहायता करते हैं, जबकि ये एक गमनांग है। क्लियर यहां तक सभी को? और आगे की तरफ चलते हैं। हम बात करें आर्थ्रोपोडा की, जैसा कि आप जानते होंगे this is the largest phylum of animal kingdom, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है। लगभग 7.5 to 9 lakh species इसमें पाई जाती हैं। इसमें अत्यधिक विविधता पाई जाती है, मैक्सिमम डाइवर्सिटी, अत्यधिक विविधता पाई जाती है। जब इसमें डाइवर्सिटी मैक्सिमम है तो श्वसनांग भी अलग अलग मिलेंगे। अलग अलग एनिमल में देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉकरोच, यदि कॉकरोच की बॉडी देखेंगे तो इस तरीके से कॉकरोच की बॉडी के अंदर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बॉडी के लेटरल साइड में पार्श्व सतह पर स्पाइरेकल्स पाए जाते हैं, माइन्यूट ओपनिंग्स हैं जहां से ये गैसेस एक्सचेंज करेगा। डोर्सल और वेंट्रल सरफेस, जैसे डोर्सल और वेंट्रल सरफेस दूर जाएंगी स्पाइरेकल ओपन हो जाएंगे, जैसे ही पास आएंगे स्पाइरेकल क्लोज हो जाएंगे। तो बॉडी के अंदर जो CO2 की अमाउंट होगी वो बाहर आ जाएगी और सराउंडिंग में जो O2 की अमाउंट होगी वो by the simple diffusion process. तो ये जो सिस्टम है spiracles, then the trachea and the branching point tracheoles, इस कंप्लीट सिस्टम को बोलते हैं tracheal system. It means terrestrial जो आर्थ्रोपोड है, जो थली आर्थ्रोपोड है, उन सभी के अंदर ट्रैकियल सिस्टम देखने को मिलता है। दूसरा एक एग्जांपल लेते हैं, aquatic arthropod, for example prawn, झींगा मछली। इन एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स के अंदर गिल्स या जिसको क्लोम बोलते हैं हम, वो श्वसनांग के रूप में काम करते हैं। टेरेस्ट्रियल आर्थ्रोपोड में ट्रेकियल सिस्टम, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड में गिल्स। इसी के अलावा बुक गिल्स, ये भी श्वसनांग के रूप में काम करते हैं। कहां पर काम करेंगे? लिमुलस, इसके अंदर, जिसे हम किंग क्रैब भी बोलते हैं।
बुक लंग्स ये कहां काम करेंगे? स्पाइडर मकड़ी है, स्कॉर्पियन बिच्छू है, इन सभी के अंदर। तो आपसे पूछा जाए बुक लंग्स कहां पर रेस्पिरेटरी ऑर्गन या श्वसनांग के रूप में काम करते हैं? स्पाइडर और स्कॉर्पियन। एक्वेटिक आर्थ्रोपोड में कौन काम करेगा? गिल्स। बुक गिल्स कहां काम करेंगे? लिमुलस के अंदर। तो मैक्सिमम डाइवर्सिटी प्रेजेंट है और यहां पर आपने देखा विभिन्न प्रकार के श्वसनांग भी पाए जाते हैं। और आगे की तरफ चलते हैं, Mollusca, this is second largest phylum, दूसरा जंतु जगत का सबसे बड़ा फाइलम है और इसके अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन या श्वसनांग के रूप में पल्मोनरी सैक हेल्पफुल है। इसी के अलावा इनकी बॉडी के अंदर एक मेंटल, जिसे परवार बोलते हैं, थिन स्पॉन्जी लेयर होती है जो करेक्टरिस्टिक फीचर या अभिलाक्षणिक लक्षण में पाई जाती है। आपको पता होना चाहिए मोलस्का के अंदर अभिलाक्षणिक लक्षण के रूप में स्पेसिफिक करेक्टर की फॉर्म में थिन स्पॉन्जी लेयर पाई जाती है, इसे बोलते हैं मेंटल, और ये श्वसनांग के रूप में काम करती है। और आगे की तरफ चलते हैं, हेमिकोडेटा की बात करें तो हेमिकोडेटा के अंदर गिल्स, हेमिकोडेटा के मेंबर आपको पता होगा एक्सक्लूसिवली मेराइन है, एक्सक्लूसिवली मेराइन मीन्स पूर्णतः समुद्री, एक्वेटिक एनिमल है, यहाँ पर गिल्स हेल्प करेगा। जैसे जैसे हम हायर वर्टिब्रेट की तरफ बढ़ेंगे उसमें कौन कौन से मेंबर आएंगे? पाइसीज या फिशेज। इस फिशेज के अंदर दो प्रकार के फिशेज आएंगे, बोनी फिश है, कार्टिलेजिनस फिश मीन्स अस्थिल मछलियां और उपास्थिल, जिनके अंदर एंडोस्केलेटन अंतःकंकाल अस्थियों का बना हुआ है और जिनके अंदर उपास्थियों का बना हुआ है। इनके अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो हैं गिल्स प्रेजेंट होते हैं और ये गिल्स अलग अलग नेचर में होते हैं, किसी में कवर्ड होते हैं, किसी में अनकवर्ड। और जिसके अंदर ये कवर्ड होंगे तो उसे बोलते हैं ओपरकुलम के द्वारा, ओपरकुलम के द्वारा ढके हुए होते हैं। कुछ ऐसी फिशेज भी हैं जिनमें गिल्स के अलावा एक्सेसरी ऑर्गन भी पाए जाते हैं, जैसे कि एनाबास क्लाइंबिंग पर्च। इसके अंदर गिल्स तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है ही है, इसके अलावा एक्सेसरी रेस्पिरेटरी ऑर्गन भी पाए जाते हैं, अतिरिक्त श्वसनांग भी पाए जाते हैं। आपने फिशेज में पढ़ा होगा एक word dipnoi, dipnoi di means दो, पनोई मीन्स ब्रीदिंग ऑर्गन। ऐसे फिशेज जिनके अंदर ब्रीदिंग ऑर्गन में गिल्स के अलावा भी एक ऑर्गन पाए जाते हैं उनको डिप्नोई फिशेज कहा जाता है। तो पाइसीज और फिशेज के अंदर मुख्य रूप से श्वसनांग गिल्स पाए जाते हैं।
एम्फीबियन, उभयचर, दोनों जगह पर सर्वाइव कर रहे हैं। एक एक्वेटिक नेचर में भी सर्वाइव कर रहा है, second one is terrestrial nature में भी जाता है। तो अर्लियर फॉर्म, हम फ्रॉग की अर्लियर फॉर्म देखें, टैडपोल, वो रेस्पायर किससे करेगा? गिल्स या क्लोम्स। और बात करें अडल्ट फ्रॉग की, तो इसके पास श्वसनांग की फॉर्म में तीन अलग पार्ट होते हैं। पल्मोनरी, फुफ्फुस या लंग्स की सहायता से श्वसन कर सकता है, बक्कोफेरेंजियल बक्कल कैविटी से रेस्पायर कर सकता है, and cutaneous means moist skin, जो इसकी त्वचा होती है उससे। मीन्स अडल्ट फ्रॉग के अंदर तीन अलग अलग तरीके, पल्मोनरी, बक्कल कैविटी और क्यूटेनियस। पल्मोनरी मीन्स फुफ्फुस या फेफड़ों की सहायता से श्वसन, बक्कल कैविटी के द्वारा, मुख गुहा के द्वारा श्वसन, और क्यूटेनियस मीन्स मॉइस्ट स्किन के द्वारा श्वसन कर सकता है। और आगे की तरफ चले तो एम्फीबियन के बाद नंबर आता है। आप जैसे जैसे आगे की तरफ जा रहे हैं, फिशेज आपने देखा वाटर में सर्वाइव कर रही थी, एम्फीबियन वाटर एंड लैंड पर सर्वाइव कर रहा है। अब लैंड पर सर्वाइव करने वाले एनिमल हैं सरीसर्प। और ये जो रेप्टाइल्स हैं, इन रेप्टाइल्स में लिजार्ड्स एंड स्नेक ये सभी आते हैं। और यहां पर मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो है वो है लंग्स या फुफ्फुस। इसके अलावा स्पेसिफिक केस यहां पर देखने को मिलता है In some turtles अवस्कर के द्वारा या क्लोइका के द्वारा रेस्पिरेशन किया जाता है। क्लोइकल एक कॉमन ओपनिंग है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की, यूरिनरी ट्रैक्ट की एंड रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट की कॉमन ओपनिंग प्रेजेंट होती है, उसे बोलते हैं। तो कुछ टर्टल्स के अंदर क्लोइकल रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। ये टेरेस्ट्रियल एनिमल है, एक्वेटिक से टेरेस्ट्रियल की तरफ, aquatic fishes, then amphibian, aquatic and terrestrial both, and ये कंप्लीटली टेरेस्ट्रियल। नेक्स्ट एवीज या बर्ड्स, इसके अंदर है क्रो है, पिजन है, पैरट है, पैवो पिकॉक है। इन सभी के अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो है वो भी लंग्स है, बट यहां पर स्पेसिफिक केस है, लंग्स से एक्सेसरी सैक्स अटैच होते हैं। कुछ थैलेनुमा संरचनाएं एक्सेसरी में, these are the accessory sac.
These are sac and these are aves और बर्ड्स। जैसा कि आपको पता है इनके अंदर फ्लाइट एडेप्टेशन पाए जाते हैं और फ्लाइट एडेप्टेशन में accessory sac like structures present होती हैं इस तरीके से, जो लंग्स से अटैच होती है। तो एवीज के अंदर और बर्ड्स के अंदर भी श्वसनांग के फॉर्म में कौन काम कर रहा है? लंग्स। मैमल्स, स्तनधारी, अलग अलग पार्ट में क्लासिफाई कर रखा है इनको। प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया, यूथीरिया, अलग अलग एनिमल्स आते हैं। प्रोटोथीरिया के अंदर डक बिल प्लेटिपस जिसे ऑर्निथोरिंकस बोलते हैं, मेटाथीरिया में मार्सुपियल्स, यूथीरिया में human being, rhesus monkey, camel, dolphin and flying fox, ये सभी आते हैं। इन मैमल्स के अंदर चाहे वो प्रोटोथीरियन, मेटाथीरियन, यूथीरियन हो, इनके अंदर भी श्वसनांग के फॉर्म में लंग्स पाए जाते हैं। हम सभी अलग अलग एनिमल में अलग अलग प्रकार के श्वसन अंगों को देखे हैं और इस मैमल्स की बात करें तो मैमल्स के अंदर ह्यूमन बीइंग भी है और ह्यूमन बीइंग के अंदर एक जोड़ी फुफ्फुस पाए जाते हैं जो स्पॉन्जी होते हैं, जो पिंक कलर के होते हैं, जो थोरेसिक कैविटी जिसे विक्सीय गुहा कहा जाता है, विक्स गुहा में निहित होते हैं। स्पॉन्जी मीन्स स्पॉन्ज की तरह, but not hollow, these are the solid.
तो बच्चों, आपने अभी तक ये देखा कि different habitat and different level of organisation means आवास और संगठन के आधार पर अलग अलग प्रकार के एनिमल्स के अंदर अलग अलग प्रकार के श्वसनांग पाए जाते हैं। आज इंट्रोडक्टरी क्लास में जो मैंने अभी तक बताया उसको क्विक रिकैप करते हैं हम। सबसे पहले मैंने बातें की कि हमें ब्रीथिंग और गैसेस एक्सचेंज की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ी, क्योंकि हमारी बॉडी की सभी एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और एनर्जी ऑक्सीजन के इनडायरेक्टली कंजम्पशन से एटीपी की फॉर्म में प्रोड्यूस होगी और बॉडी के अंदर एटीपी की फॉर्म में जो प्रोड्यूस होगी तब CO2 toxic और हार्मफुल गैस बनेगी, उसे हम बॉडी से बाहर निकालें। उसके बाद मैंने आपको बताया कि रेस्पिरेशन, श्वसन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में भी हो सकता है, एब्सेंस में भी हो सकता है। प्रेजेंस में होगा, ऑक्सीजन की उपस्थिति में होगा तो वायवीय, और अनुपस्थिति में होगा तो अवायवीय, और वायवीय में एनर्जी का प्रोडक्शन अवायवीय की तुलना में ज्यादा होगा। फिर उसके बाद मैंने हैबिटेट मीन्स लिविंग प्लेस, आवास, एंड लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, संगठन के स्तर के आधार पर लोअर इन्वर्टिब्रेट से हायर वर्टिब्रेट की स्टडी की और इन सभी एनिमल्स के अंदर ये देखा कि अलग अलग एनिमल के अंदर अलग अलग प्रकार के श्वसनांग पाए जाते हैं। और बच्चों एक चीज ध्यान रखना और इसको नोट भी कर सकते हैं आप कि जो जंतु जलीय प्राणी हैं उनके अंदर ब्रीदिंग रेट थलीय प्राणियों की तुलना में ज्यादा तेज होती है। Breathing rate faster in the aquatic animal as compare to terrestrial animal. तो आशा करता हूं आप सभी को आज का लेक्चर समझ में आया होगा। और मैं तो एक बात बोलता हूं, नोबडी is perfect, तो कोई भी यदि एरर हुई हो तो आप मुझे ज़रूर बताएं। और आप सभी को इसी शुभकामना के साथ में मैं अपना लेक्चर एंड करता हूं कि मस्त रहें, स्वस्थ रहें और लगातार पढ़ते रहें। इस दौर में बेहतर को और बेहतर करने के लिए हम प्रयासरत हैं। Okay, thank you so much.